Faridabad के दूधोला गांव में 23 तारीख को भारत का तीसरा सबसे बड़ा जो है वो दंगल होने जा रहा है, जिसमें कि लगभग 800 के आसपास जो है वो पहलवान आकर के अपना दमखम दिखाएंगे। और क्या कुछ पूरा आयोजन है, जो आयोजन करता है वो हमारे साथ ही मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। दीपक जी, किस तरीके का आयोजन है, क्या खास रहेगा इस दंगल के अंदर?
ये अपने आप में एक ऐतिहासिक दंगल है जो शहीदी दिवस के उपलक्ष्य में लगा रहे हैं। हमारे जो एक टीम है, लोकरी सरपंच पृथला, राजेंद्र सर, सरपंच नंगला, सुंदर सरपंच दूधौला और ये आपका भाई दीपक डागर जाजरू, हमने सबने मिलके ये एक दंगल लगाया है। इसका मेन मकसद है कि हमारे युवा बच्चे अपनी जो पुरानी रीति थी उस पे आएँ और हमारे अपने देश का नाम रोशन करें, खासकर अपने पृथला विधानसभा क्षेत्र के युवाओं से। और रही बात अपनी जो महिला हैं, महिलाओं का भी इसमें अलग से कुश्ती हैं और हम तो यही अपील करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा पहलवान आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे देखने के लिए आएँ।
बिल्कुल, ज़्यादा से ज़्यादा पहलवान है, क्योंकि खेल के अंदर यदि लोग दिलचस्पी दिखाएंगे तो कहीं ना कहीं युवा पीढ़ी जो है वो नशे से और दूसरी बुरानी पूरी बुरी लतों से जो है बचती है। सरपंच साहब, किस तरीके से देखते हो, क्या तैयारियां हैं?
तैयारियां जी, ये पहले भी हम दो बार ये ऐतिहासिक दंगल करा चुके हैं शहीदी दिवस दिवस के उपलक्ष्य में। हमारी यही सोच है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ये अच्छा मैसेज जाए, उनकी इस खेल को देख के अच्छी सोच बने, सबके मन में जो गंदे विचार हैं वो समाप्त हों और अच्छे विचार आएँ, और अच्छे विचार आएंगे तो सबकी सोच अच्छी बनेगी और बच्चे उस खेल के प्रति अपना मन बनाएंगे, जिससे हमारे देश का नाम रोशन होगा और जब नाम रोशन होगा तो हमारे देश का विकास होगा।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं जो युवा की एक अहम कड़ी मानी जाती है और उसी लोग तैयारी कर रहे हैं। तेवतिया साहब, क्या खास आयोजन है और कितने के इनाम जो है वो इस कुश्ती के अंदर रखे?
जी, लगभग इसमें जो है हमने जो इनाम राशि नकद जो है 11-12 लाख रुपए का जो प्रावधान किया है और उसमें अगर कोई विशेष वर्ग भी लगभग 8 वर्गों की जो प्रतियोगिता है ये, उसके बाद भी अगर कोई ऐसा अचूक वहाँ पर मौके पर बच्चे पहुँचते हैं तो उसके लाभ से कमेटी हमारी जो डिसाइड करके और भी प्रतियोगिताओं को बढ़ा सकती है। ये तो होनी होनी है।
अंतर्राष्ट्रीय पहलवान भी कोई आएगा मुख्य अतिथि के तौर पर?
जी हाँ हाँ, जहाँ तक है कि अपने रवि दहिया जी का आने का जो प्रोग्राम है और हमारे जिन ने इन खिलाड़ियों को बनाया है, सबसे बड़ी बात तो यह है कि उनकी उपस्थिति वहाँ पर आपको देखने के मिलेगी। जो कोच हैं हमारे विजय दहिया जी और इनके जितने भी जो बड़े खिलाड़ी हैं जिनको उनको मुकाम तक पहुँचाया है, तो वो कोचेज़ हमारे वहाँ पर जिनके आदेश अनुसार इस आयोजन को किया गया है, तो वो सभी आपको वहाँ देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे।
मुख्य अतिथि की बात कर जाए तो कौन कौन पहुंच रहे हैं?
जी, पुरस्कार वितरण के लिए जो हमने जो ओम प्रकाश धनखड़ जी को, कृष्णपाल गुर्जर जी को और अपना जितने भी हमारे यहाँ Faridabad पलवल के जो भी सम्मानित लोग हैं, तो सभी को इनवाइटेड किया है, क्योंकि ये कोई राजनीतिक मंच नहीं है, सभी को आने के लिए हमने आग्रह किया है। तो देखते हैं कि लगभग सभी का आना हमारे लिए सौभाग्य की बात होगी।
पहलवानों की बात कर जाए तो महिला पहलवान कितने आने की उम्मीद है और पुरुष पहलवान कितने?
जी, लगभग संख्या में तो जो ये कि हज़ारों की संख्या में पहलवानों के आने की वहाँ पर उम्मीद है, और जहाँ तक महिलाओं का भी कहीं संख्या में कम रहना ये आपको वहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, वो भी बहुत अच्छी संख्या में वहाँ पर प्रतिभाओं को अपना दर्शाएंगी।
तो कहीं ना कहीं दूधोला गांव के अंदर ये तेईस तारीख को जो है वो प्रतियोगिता होनी है, जिसमें कि जिस तरीके से बताया जा रहा है लगभग सात सौ से आठ सौ पहलवान आने की उम्मीद है और लगभग ग्यारह लाख रुपए के आसपास वो उन पहलवानों को वितरित किए जाएंगे जो विजेता घोषित होंगे इसको प्रतियोगिता के अंदर। लेकिन एक बात साफ है, इन लोगों का ये प्रयास है कि कहीं ना कहीं जो भटक हैं उनको खेल के प्रति जो है वो जागरूक करना और खेल के प्रति रुचि दिखाने के बाद जो है वो जिस तरीके से युवाओं का विकास होगा, साथ साथ जो है वो देश का भी विकास होगा। Faridabad से अनिल राठी, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।